आज हमने full size gloves बनाए हैं। किस तरीके से बनाए हैं इसकी वीडियो शुरू करेंगे। सिंपल से पचास फंदे हमने डाल दिए हैं, फिफ्टी फंदे, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। इसी तरीके से पूरी लाइन बिन लेंगे। फिर दूसरी लाइन में सीधे के ऊपर सीधा, उल्टे के ऊपर उल्टा, इसी तरीके से पूरा बॉर्डर बीन लेंगे। तीन इंच बॉर्डर हमने ये बना लिया है। अभी तक एक सीधा एक उल्टा बीन रहे थे। अब एक साइड से सीधा बीनेंगे और इस साइड से उल्टा, इस तरीके से। दो फंदे बिन लिए हैं। दो फंदे बिनने के बाद एक फंदा यहाँ से बढ़ा लेंगे, नीचे से उठा रही हूँ इस तरीके से। एक फंदा यहाँ पे बढ़ गया है। फिर दो फंदे बिन लेंगे, फिर यहाँ पर एक फंदा फिर बढ़ा लेंगे। इस तरीके से नीचे से ले रही हूँ, नीचे से लिया, फंदा बढ़ गया। फिर दो फंदे बिनेंगे, फिर यहाँ पर एक फंदा फिर बढ़ा लेंगे। इसी तरीके से पूरी सीधा सीधी सिलाई में बढ़ा लेंगे, उल्टी सिलाई उल्टी उल्टी बिन लेंगे। बॉर्डर बिनने के बाद हमने दो इंच ऊपर को ये सीधा सीधा बिन लिया है। अब इसके इन फंदों के दो हिस्से कर लिए। आधे फंदे इस सिलाई में बिन रखे हैं, आधे इस सिलाई में हैं। इसको इस तरीके से उल्टी साइड को फोल्ड कर दिया है। सीधा साइड अंदर को है, उल्टा साइड बाहर को। अब एक सिलाई और ले लेंगे। यहाँ से हम अंगूठा निकाल रहे हैं। एक फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया है। पीछे वाली सिलाई से ये निकाल दिया है, आगे वाली सिलाई से एक फंदा बीन लेंगे, पीछे वाली से निकाल लेंगे बिना बिने हुए, आगे वाली से बीन लेंगे।
पीछे वाली से इस तरीके से निकाल रहे हैं, आगे से बिन रहे हैं। दोनों सिलाइयों से बराबर फंदे ले रहे हैं, एक वहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से। बारह फंदे हमने ये बिन लिए हैं। अब इसको इस तरीके से मोड़ देंगे। अब ये फंदा हमने अभी अब इससे अगली सिलाई में बिना है तो इसे इस तरीके से निकाल देंगे। ये बिना हुआ नहीं है तो इसे बिन लेंगे। ये बिना हुआ है इसे निकाल लेंगे, यानी कि एक फंदा बिन रहे हैं, एक बिना बिने हुए निकाल रहे हैं, इस तरीके से। लास्ट का फंदा हमने बिन रखा है तो इसे निकाल लेंगे, ये फंदे को बिन लेंगे। इसी तरीके से पूरा अंगूठा अपने साइज के अनुसार हम बना लेंगे। अंगूठा हमने पूरा बना लिया है। अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे। दो फंदे ले लिए हैं, दो का एक कर लिया, फिर ये फंदे को इसमें डालेंगे। अब ये तीन फंदे ले लेंगे, तीन फंदों का एक कर लेंगे। इसी तरीके से पूरे फंदे बंद कर लेंगे। अंगूठा हमने पूरा बना लिया है, पूरे फंदे बंद कर लिए। अब हथेली बिनेंगे। जिस तरीके से हमने अंगूठा बिना उसी तरीके से हथेली भी बिनेंगे। एक फंदा ले लिया पीछे वाली सिलाई से, आगे वाली सिलाई का बिन लिया, पीछे से उठा लेंगे, आगे से बिन लेंगे। एक पीछे से बिना बिने हुए उठा रही हूँ, आगे से बिन रही हूँ। इसी तरीके से पूरे फंदे हम बिन लेंगे। पूरे फंदे बिन लिए हैं। जो पहली लाइन में बिना था उसे इस तरीके से निकाल लेंगे बिना बिने हुए, और जो उस टाइम इसी तरीके से निकाला था उसे बिन लेंगे।
एक फंदा ये निकाल लिया, एक बीन लिया, निकाल लिया, एक बीन लिया। इसी तरीके से पूरी हथेली बीन लेंगे। दो इंच हमने ऊपर को ये अंगूठा निकालने के बाद बीन लिया है। अब हम इधर से छोटी उंगली निकालेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह फंदे हमने ये निकाल लिए हैं। अब ये बारह फंदों को ऊपर को बीन लेंगे। एक बिनेंगे, एक निकालेंगे, एक बिनेंगे, एक निकालेंगे। जो पहली लाइन में बिना था उसे निकालेंगे और जो पहली लाइन में निकाला है उसे बीन लेंगे। इसी तरीके से ऊपर को इसे बीन लेंगे। इतना हमने ये बीन लिया है। अब हम ये फंदे बंद कर लेंगे। इसकी लंबाई चौड़ाई आप अपने अनुसार बिनेंगे। एक आगे से एक पीछे का, दो फंदे लेंगे, दो का एक कर लेंगे, फिर ये फंदे को इसमें डालेंगे, फिर तीन फंदे ले लेंगे, तीन फंदे ले लिए, तीन का एक कर लेंगे। इसी तरीके से पूरे फंदे हम बंद कर लेंगे। पूरे फंदे हमने बंद कर लिए हैं। अब दो सिलाई हम इसे बिन लेंगे, पूरे फंदे दो सिलाई। उसके बाद ये जो तीन उंगलियां हमारी बची हैं, ये तीन उंगलियां निकालेंगे। तीन फिंगर ये जो बचे हुए थे ये भी हमने बना लिए। ग्लव्स हमारा पूरा हो गया। सेम इसी तरीके से दूसरा भी बनाएंगे। अब इसके इस हिस्से को हम सिल लेंगे। आप सीधी साइड से भी सिल सकते हैं और उल्टी साइड से भी सिल सकते हैं।
पूरी सिलाई हमने कर ली है। अब ये सीधा कर लिया है। सबसे छोटी अंगुली, इससे दो सिलाई बढ़ के हमने ये बनाई है। ये दोनों उंगलियां बराबर बनाई है, इससे दो सिलाई बढ़ के ये वाली उंगली बनाई है। अगर आपको फिंगरलेस gloves बनाने हो तो वो भी हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं।
अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।